खर्मास के बाद जदियों में बरी तूट की साथ सरकार की विदाई कराके की ठंड से भी अधिक अप्राद की घटन से काप रहा है बिहार किसानों के समर्थर में राज़त और तेज करेगा अंदोलन सरकीट हास में रविवार को राज़त करताओ की साथ बिहार सरकार के पुरुमंत्री सारोंगाबाद के बिधायक डॉक्टर सुरेश पाशवान ने का कि बिहार के राज़ते में आने वाले समय में सत्ताधार दल जदियों में बहुत बरा भूचाल आने वाला है मकर संक्रांते की बाद जदियों में बहुत बरी टूट होने वाली है जदियों के 20 से अधिक बिधायक सूबे में परिवर्तन के लिए तो यार है ये बाते बिहार सरकार के पुर्वंत्री साहोरंगाबाद के बर्तमान बिधायक डॉक्टर सूरेस पाशवान ने कही है रविबायर को वा राज़त के सांगर्जिनिक बैटक में सामिल होने आये थे उन्होंने कहा कि नितिसकुमार के नेतित में बिहार में महा जंगल राज कायम हो गया है उन्होंने बताई कि अपराध्यों का मनवल चरम पर है और सरकार अपराध्यों के सामने बेवस है राज़त की बिधायक ने कहा कि कराके की ठेंडर से भी अधिक बिहरा प्राग से कांप रहा है बिधायक ने कहा कि नितिस कुमार भी जेपी की कट पुतली बन कर रह गये है उन्होंने केंदर शरकार पर निसाना साथते वे का कि मोधी सरकार देश में कमपनी राज लाना चाहती है किसानों के लाया गया किर सिविल पूरी तर किसान बिरोधी है किसानोंने कई कमपनियों के बायकॉट का एलान खिया है किसानों के समर्थन में लोग को ऐसी कंपनीयों के उतपात का पूरी तह से वहिशकार करना चाहिए उन्होंने का कि आने वाले समय में राजुत किसानों के समर्थन में अपने आंदोलन का ओर तेज करेगा मौके पर राजित की पडेश उपाधक्ष डॉक्र तानवीर हसन जिलाधक्ष मोहितियाद महानगर जिलाधक्ष सिपजी मेहतो उपाधक्ष सुधीर सिंग आधी कारिकर्टा मजूद थे बिहार नीज परती दिन के लिए अब देश कुमार की एक खास रिपोर्ट इस तारीक को जो बैठक हुआ था हम लोग उसमें हरीक जिला में विगत संपन चुनाव की समिख्षा और आगे किरन निती की करम में हमारा यहां अगमन हुआ है अभी जो बरतमान इस्थिती देश और राज का है जो देश में किसान अंदोलन चल रहा है अशरकार उसको अपने आवाज के माध्यम से दबाना चाह रही है या सासन के माध्यम से दबाना चाह रही है इस तरह से हमारा देश अंग्रेजों से लडाई लड़कर के खदेर करके आजाद हुआ था और आप फिर एक तरह से नए अंग्रेज को खेती में परवेश करा करके अर देश को गुलाम मत बनाईए यह देश गांधी का देश है लोहिया का देश है यह प्रकास का देश है चोधरी चरन सिंग्जी का देश है इस देश के किसानों को निस्पना बूद एक तरह से करना चाहते हैं गुलाम बनाना चाहते हैं इसलिए किसी भी हालत में एक तीनों किरशी कानून देश के हीत में खेती के हीत में, किसानी के हीत में नहीं है, इन तीनों कानून को वापस करिए और जनमत संगरह करवाईए पूरे देश में, परलेमेंट के विशेश सत्र बुला करके और जनमत संगरह करवाईए कि कैसा कानून इस देश कुछ है, यह नंबर वान, नंबर टू, नंबर टू, यो बिहार में चुनाव हुआ घी लोक तंसर का गला गउर दिया गया राजद आज़क और हमारा गटान लगातार सब्रक पर उतर करके हैं कि हमने भारत बंधिया हमने धर्णा किया हमने कोश्टी किया हूं किवार में में नहीं है। कुछ鬼 में हैं हम किशानों के उस दर्द के साथ है। जिस दर्द से किशान परिशान है। मज़दूर परिशान और देस परिशान है। इसलिए रास्तिय जंतादल फोलादी तरीके से उग्राण। पड़ेगा तेज आंदोलन भी करने का पड़ेगा जीयो मरो का भी नारा हमको लगाना पड़ेगा देना पड़ेगा तो हम किसानों के साथ हैं पूरे देश के किसानों के साथ हैं किसानों के आंदोलन की डर से मरेंदर मोधी को हिम्मत नहीं हुआ कि हम पारलियमेंट का सीध कालिन सेशन बुलाएं इतिहास में पहली बार होगा कि पारलियमेंट का सीध कालिन सेशन नहीं किया उनके उतपाद का बहिश्थ कार करना चाहिए, एक तरह से फिरंगी बन के आये हैं, बिधेशी बन के आये हैं, उनको किवल दौलत से मतलब है, पैसा से मतलब है, कोई इस देश के किसानों से, मेजदूरों से और लोगों से कोई मतलब नहीं है, सरकार वाकई में किसानों का 2 को गुना और चोगुना अमदनी करना चाहती है तो मैं सिर्फ एक छोटा सा उनको प्रस्ताव देता हूं कि इसको आप मान लीजिए सच मामले में आप किसान का हिद चाहते हो मजदूर का और देश का हिद चाहते हो तो किर्सी का उद्योग का दर्जाद दो हमको कोई MSP नहीं करेगा लए हम तेह करें लेकर एक पैसा भी किसानों के प्रतिज़द है ताप उद्योग का दर्जाते लोकतंत्र को बचाने के लिए मजुरोंके हित्मे गरीबों को रही देगा हम तो सब्सक्राइब तैयार रहते हैं लेकिन जब कमांडर इन चीफ हमारे कमांडर इन कि आपको त्यार रहना है तुमारे करता इसलिए तो हम लोग देख रहे हैं साल के अंतिम में यहां पहुंच गया है लोग इसलिए सब जगा हम लोग जो है त्यारी में हैं चाहे चुनाव में जाना हो चाहे सरकार बनाना हो और तीसरी बात है कि 2021 का भविश्वानी बेकार नहीं जाएगा नितिश कुमार जे बिहार के भार हो चुके हैं ठक गये हैं बोल नहीं रहे हैं मुह उनका बंद हो गया है इसलिए आप मुक्त कर दिजिए बिहार को अरुना चल में आपका गठ बंधन का साथ ही भाजपा इंजेक्शन लगा करक आपको अवाजे नहीं दिखाईये नहीं दे रहा है और मैं कह रहा हूँ 14 जनवरी के बाद खर्मास के बाद जनता अदल नियुनाटिव में महाबिस्थोट होने वाला है 20 से अधी के मिले लोग तंत्र को बचाने के लिए बिहार को बचाने के लिए परिवर्तन के रह पर जो जनता परिवर्तन के लिए जो जनता ने वोड किया था पूरे बिहार का यार का लोग तंतर परिवर्तन की इस तरह से बड़ा से बड़ा प्राधिरी सरेंडर नहीं करता है उस तरह से उन्होंने सरेंडर किया है लगता है कि उनका बड़ा भारी गला फंसा हुआ है हुआ सकता है शुर्जन भी हो सकता है फिल्टार कुमार जी बड़ा भारी भाइव सता रहा है वह अपने जान बचाने के लेकिन जान बचने वाला नहीं है करो तुम लाक चतुराई तुम्हें तो जाना ये करा रहा है इतना जाड़ा से नहीं काप रहा है अभी जाड़ा भी बहुत पड़ा है साथ डिग्री आठ डिग्री इसलिए जाड़ा से भी ज़्यादा इस्थंडी से भी ज़्यादा अपराद से बिहार काप रहा है इसलिए नितिश कुमार जी अब बिहार को आप मुट करें